ये हैं मेरा तीन साल का मिनी ओरेंज का ड्वार्फ ट्री और इसे मैंने इस 18 इंच के गंबले में एर लेयरिंग करके उगाया हुआ है फिलाल ये प्लांट फुल फूरुटिंग पर है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें 50 से भी ज्यादा फूर्ट्स लग रहे हैं इसके फूर्ट्स का टेस्ट और लेमन के मिक्स फूर्ट जैसा खटा मीठा होता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने घर पर इस तरह का फलों से भरा हुआ मिनी ओरेंज का ड्वार्फ ट्री गमले में भी बहुत आसानी से उगा सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हेलो एवरिवन मैं हूँ शुरीश और आप देख रहे हैं बोन साय एंड गार्णिंग जोन दोस्तो चाइनीज ओरेंज का ये प्लांट आप अपने घर पर और्नमेंटल परपस के लिए लगा सकते हैं या इसके खटे मीटे फलों के लिए भी लगा सकते हैं इन फ्रूट से लेमनी ओरेंजिश फ्लेवर का लेमोनेट जैसा टेस्टी और हेल्दी बेवरेज भी बना सकते हैं इसे चाइनीज ओरेंज, मिनी ओरेंज, मेंडरेंज, मेंडरेंज और केलामोंडें ओरेंज भी कहते हैं इसे होगाना और मेंटेन करना बहुत ही आसान होता है इस सिट्रस प्लांट की ये खासियत है कि ये साल में दो बार इसी तरह से जबरदस फ्रूटिंग करता है और इस पर पके हुए बिनी ओरेंजिस लगबग 3-4 महिने तक लगे रहते हैं यानि साल के ज्यादा तर समय ये फ आप इसे Amazon से order करके online में मगवा सकते हैं आप इसे खुद भी air layering करके उगा सकते हैं इसे seed से भी उगाये जा सकता है मगर बीच से उगाये हुए पौधे को फल देने लाइक mature होने में 4-5 साल भी लग सकते हैं मेरे पास China Orange का ये 2 साल का bonsai plant है ये अभी under training है मैंने इसको defoliate कि टादी है जिससे इसकी पत्यों का size और भी छोटा होता जाएगा मैंने इसकी trunk और branches को bend किया हुआ है किसी भी ट्री की branches की wiring, bending और training कैसे की जाती है, bone side कैसे बनाया जाता है इस topic पर जल्दी ही में detailed video बनाऊंगा फिलाल मैं ट्री की इस sacrifice branch में air layering करके नया पौधा बनाऊंगा एक sharp blade को sterilize कर लीजिए, अब इस तरह से एक इंच की दूरी पे दो cuts लगाईए, बीच में एक लंबा cut लगा कर इसकी skin को निकाल लीजिए, citrus plant में फरवरी मार्च और जुलाई से सितंबर के महिने में air layering कर सकते हैं, बरसात का मुसम इसके लिए सबसे अच्छा होता है, छिल foods जल्दी निकलेंगी, 50% vermicompost और 50% normal मिट्टी को मिलाकर अच्छी तरह से गीला कर लीजिए, अब गीली मिट्टी को polythine पर रखकर cut वाले हिस्से के ऊपर इस तरह से अच्छे से लपेट दीजिए और polythine से cover कर दीजिए, अब दोनों तरफ से अच्छी तरह से tight बान इस पर silver foil लपेट दीजिए, इससे इसके मिट्टी का moisture बना रहेगा, जिससे मिट्टी सूखेगी नहीं, air layering के बाद इसे shade में रखना है, इसमें rooting शुरू होने में 4 से लेकर 6 हवते तक लग सकते हैं, इसी तरीके से आप किसी भी फलदार पौधे जैसे की अमरूद, और आम में भी air layering करके नया पौधा बना सकते हैं, मैंने इसी तरह से नीबू की air layering करके नया प्लांट तयार किया था, जो साल भर धेर सारे नीबू देता है, गमले में धेर सारे नीबू हुगाने वाले इस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा, तो उपर दिख रहा है, आई बटन पर क्लिक कीजिए, वीडियो का link भी में description box और print comment में दे रहा हूँ, air layering किये हुए 32 दिन हो गए है, चलिए इसे open करके देखते हैं, हमारी air layering successful हो गई है, और इसमें काफी अच्छी root growth हुई है, अब इसे sterilize sharp cutter से cut कर लीजिए, अब ये identical clone plant गमले में या जबीन में लगाई जाने के लिए तयार हो गया है, 50% garden soil, 30% compost और 20% rate मिला कर potting mix बनाईए, अब गमले के बीच में गड़ा करकर इसे लगा दीजिए, अब इसमें भरपूर पानी दीजिए, और इसके बाद इसमें पानी तभी डाले, जब छूने पर उपर के मिट्टी सूखी लगे, जब तक इसमें नई क्रोच शुरू ना हो जाए, इसे ऐसी चायादार जगे पर रखना है, जहां सिर्फ सुबा 2-3 घंटे की धूप मिल सक क्योंकि इससे प्लांट की ओवरॉल ग्रोथ स्लो वजाती है, और इसलिए पहली फ्लावरिंग के सभी फूलों को मैं तोड़ दूँगा, इसके उपर की टिप्स की कटिंग करते रहने से पौधे में नई नई ब्रांचे जाएंगी, जितनी ज्यादा ब्रांचे जाएंगी कि पौधा आगे चलकर उतने ही घना होगा और फल भी उतने ही ज्यादा आएंगे, अगले साल में इसकी रिपोर्टिंग बड़े कंटेनर में कर दूँगा, तीन साल बात पेड़ काफी घना हो गया है, रेगुलर प्रूदिंग से इसमें धेर सारी ब्रांचे निकल आई है इसे मैंने बड़े पॉर्ट में शिफ्ट कर दिया है और इस पर जबरदस फ्रूटिंग हो रही है, फिलाल इस पर पचास से ज्यादा फ्रूट्स लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं ब्रांचे पर इतने धेर सारे फल लगे हैं कि फ्रूट्स के वजन से ब्रांचे नीच को बताऊंगा, इस पर पके हुए औरेंजिस के साथ हरे कच्चे फल भी हैं और बहुत छोटे छोटे फ्रूट्स भी हैं और सेम टाइम पर इसमें फ्लावरिंग भी हो रही है, मैं अपने गार्डन में केमिकल फर्टिलाइजर्स और जहरीले पेस्टिसाइड्स का यूज नहीं करता, इसलिए मेरे गार्डन में मदु मक्हिया और भवरे जिसे कई पॉलिनेटर्स आते हैं और अच्छे पॉलिनेशन का मतलब है ज्यादा फल, फ्लावरिंग खत्म होने के लगबग एक महीने बाद फ्रूट सेट होने लगता है, तीन महीने बाद आपको धेर सारे कच्छे चाइनीज ओरिंज देखने को मिलेंगे, फूल आने से लेकर फ्रूट पकने तक लगबग 5 से लेकर 6 महीने का समय लगता है, विंटर सीजन में इस पर सबसे ज़्यादा फ्रूटिंग होती है, अब मैं आपको एक पका हुआ फ्रूट हर्वेस्ट करके उसका टेस् चाइनीज ओरिंज के प्लांट को अच्छी फ्रूटिंग के लिए धेर सारी धूप की जुरुत होती है, इसलिए इसे ऐसी जगह पर रखे, जाहें इसे दिन भर धूप मिल सके, सिर्फ तेज गर्मियों के मौसम में कड़ी धूप से बचाने के लिए इसे शेड में रखना धेर सारी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग के लिए महीने में एक बार दो मुठी अच्छी तरह से सड़ी हुई गोबर की खाद या इस तरह का वर्मी कंपोस जालकर उपर की मिट्टी को हलका हलका लूज कर लें, साथ ही इसमें माइक्रो नूट्रिंट्स की कमी पूरी करने के लिए महीने में एक बार एक चम्मच, बायोजाइम या सीवीड एक्स्ट्रेक्ट फर्टिलाइजर जरूर डालें, इससे फल फूल और पत्तियों की ग्रोध बहुत अच्छे से होती है, पत्तियां पीली पड़ती हैं मैगनीशियम की कमी के कारण और इसका सोलूशन है मै इसे एपसम सॉल्ट भी कहते हैं और ये एक नेचरल मिनिरल होता है जो 100% और गैनिक होता है, आधा चम्मच एपसम सॉल्ट गंबले के किदारों पर बराबर डाल दीजिए और मिट्टी से कवर कर दीजिए, इस प्रोसस को एक महीने बाद दोबाराद रिपीट कीजिए, किसी भी तरीके के इंसेक्ट या पैस्ट या फिर बिमारी लगदे पर हर 15 दिन में एक बार 5 ml नीम ओयल को एक लीटर पानी में में मिला कर पूरे प्लांट पे अच्छी तरह से स्प्रे कीजिए, अब मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप चाइनीज ओरेंज का खटा मीठा बेवरिज बना सकते हैं, इन में से कुछ फूर्ट को मैं हर्वेस्ट कर लेता हूँ, अगर आप इन्हें फ्रिज में स्टोर करके रखना चाहते हैं, तो इसे इनकी स्टॉक के साथ कट कीजिए, अगर आप फल को पकड़ कर खीच कर तोड़ेंगे, तो ये इस तरह से तूटेगा, इन्हें छील कर ब्लेंडर में डाल लीजिए, दो चम्मचीनी, थोड़ा सा काला नमक, दो चम्मच हानी, थोड़ी सी आइस, और एक ग्लास पानी, अब इसे ब्लेंड कर लीजिए, इसके बाद इसे चान लेते हैं, चाइनीज ओरेंज बेवरेज बनकर तयार हो गया है, दोस्तों अमेजिंग टेस्ट, एकदम लेमोनेट और और औरेंज जूस का मॉक्टे लग रहा है, दोस्तों इसका सिर्फ स्वाधी लाजवाब नहीं है, बल्कि ये विटामिन सी, विटामिन डी, अगर आप मुझसे डिरेक्ली सेट करना चाहते हैं, तो प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम का लिंक आपको पिंड कमेंट और डिस्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, और ये रहा आज का कमेंट अफ दे वीक, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेयर करें, मेरे इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें, नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक्स फो वाचिंग एंड कीप आं गार्डनिंग,